सब्सक्राइब नव और प्रेस्ट बेल आइकन नेवर मिसन अपडेट बुड मोरी स्टुडेंट्स आप सबी को आपके अपने यूटुब चानल पीके चनपट्या अनलाइन एजुकेशन में स्वागा थैं बच्चों आज हम लोग एलोक्टोनिक विन्यास पढ़ेंगे बहुँ सारे बच्चों का डिमांड था कि सारे एलोक्टोनिक विन्यास बताएगे बच्चों की डिमांड पर आज हम एलोक्टोनिक विन्यास पढ़ाने जा रहे हैं यह एलोप्रोनिक विन्यास आप लोग को चार तरीका से बताएंगे, जो हाई स्कूल से लेके कॉले तब इंपोर्टेंट है, इस एक्जाम में दोचार नमबर का प्रास्ट निश्चित रुख से आता है, यह सबी विद्याथ्यू के लिए इंपोर्टेंट है, चाहे वो जेन के त्यारी कर रहा हो, या किसी वर्ग में पढ़ रहा हो, अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए, ताकि कोई भी विडियो बना रहा है, तो इसका नोटिफिकेशन आप तक मिल सके, चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करने में कुछ नहीं लगा हुआ है आपका एक पैसा भी नहीं लग रहा है या मुक्त में सब्सक्राइब और लाइक है आप इसे कारणा ना भूले एलक्ट्रोनिक विन्यास जिन्यास अब सब्सक्राइब इलक्ट्रोनिक विन्यास का परिमासा देते हैं कि किसी तक्त में उपास्तित एलक्ट्रोनों की संख्या को बीधिक कच्छो या उपकच्छो में सजाने या बाटने की प्रकिरिया को एलक्ट्रोनिक विन्यास करते हैं यह एलक्ट्रोनिक विन्यास चाल प्रकाल का होता है तिरह चाल परकाल का होता है पहला हो गया कर्च के आधालत्वा है कर्च के अनुशार एलेक्ट्रोनिक दूज नियास एलेक्ट्रोनिक दूजाए और विट वाइज एलेक्टोनिक कन्फिग्रेश्टाइश्ट दूसरा हो गया उपकच्छ के अमसा एलेक्टोनिक विन्यास है उपकच्छ ए अनुसार एलेक्टोनिक विन्यास इसको इंग्लिस में सब और विट है सब और विट वाइज एलेक्टोनिक कन्फिग्रेश्टाइश्ट तीसरा हो गया अर्बिटल वाइज एलक्ट्रोनिक विन्यास या बॉक्स टाइब एलक्रोनिक विन्यास अर्बिटल या बॉक्स टाइब एलक्रोनिक विन्यास या बॉक्स टाइब एलक्रोनिक विन्यास या बॉक्स टाइब एलक्रोनिक विन्यास या बॉक्स टाइब एलक्रोनिक कंफिगरेशन या बॉक्स टाइब एलक्रोनिक विन्यास अक्रिये गायस के अलुशार या बॉक्स टाइब एलक्रोनिक विन्यास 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 कि यह चार प्रकार के लोक्रोनिक्स विन्याज शिख लेंगे तो हाई स्कूल से लेंगे के कॉले तक आपका काम देगा अब हम चारों प्रकार के बारे में एक एक करके बताने जा रहे हैं हलता है झाल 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 अब पहलगतार है कच के अनुसार एलेक्ट्रोनिक विन्यास है कच के अनुसार एलेक्ट्रोनिक विन्यास किसी वी काच्छा में एलेक्ट्रोन की अधित्तम संख्या का सुत्र होता है किसी काच्छ या किसी काच्छा में उपास्थित् एलेक्ट्रोन एलेक्ट्रोन की अधिक्तम एलेक्ट्रोन की अधिक्तम संख्या होता है एक सुत्रोन टू एन्यस्क्वायर यहां एन का मान है एन का आथ है का अच्छा की संख्यानी आर्बिट की संख्या यह जाहां एन कछा की संख्या यी संख्या वार्थम कछा के लिए प्रात्राम कछा जैसा थैसाै क्यों करते हैं कच्छ के लिए या कच्छा के लिए n का मान 1 होगा n का मान 1 होगा तो इलक्टोन की अधिक्तम संख्या हो जाब इसमें बैठाईए 2 n के अस्थान का 1 रखेंगे 1 का स्क्वाई 2 कुना 1 के स्क्वाई तो यह हो जाएगा 2 हो जाएगा पाथम काच्छा में अधिकत्म संख्या हो जाएगा दो पाथम काच्छा को केस से सुचित करते हैं दूसरा काच्छा हो गया L दूसरा काच्छा हो गया L इसमें L का मान रखेंगे दो cqnd माधिक्तम संख्या निकालेंगे ऐंड क्यास्थान पर दो रखेंगे दो गुंदा एंड के स्थान पर दो रखेंगे तो का सुआय है दो दो का स्वाय करेंगे तो चार हो जाएगा यह कनो स्फोन का आठ हो गया डूसरी कल्चह में दो अथितान के आठ्छ हो गया है एक हिए झार हेल्व या तिसटी इन काफ्छा ऑगिया है चे एइन कामार्थ तीन हो जाएगा इसमें बैठाहंगे फिए इसे स्कॉाय्ष हाँ बिंस क्रोंछ प्रोदाइगा यह कु lleद्वी क्रोड करेंगे तो यह चॉल जाएगा दो का स्पार करेंगे तो यह नो हो जाएगा तो यहाँ ठार हो जाएगा उसी तरफ के एल एम एन चौति कच्छा के लिए एन का मान चार हो जाएगा इस्तार पस्थ करेंगे एक तो 16 हो जाएगा 32 हो जाएगा हो इसल्वास ऑखितल संख्य जो है हम नो कच्छा में म्ढशना डोयखकोब करेंगे इन स्थली कंच्ता सकते है निपल चान्व लिए इंपोर्टेंट है कि दूसरे काच्छ मेल डॉन की अधिक्तम संखया कितना होगा थीसरे कच्छ मेलट्रों की संख्या कितना होगा पर इस सुट से निखाल सकते हैं अब हम बात करें इसका एलक्तोनिक विन्यास करें तेसे स्टूडियम लेती है हम स्टूडियम का संकित एन्ने होता है प्रमारु संक्या एगारा स्टूडियम के पास 11 एलक्डोन है हमें 11 एलक्डोन को व Всемगा नहीं तो पहला कष्छा में एलक्डोन का संक्या हो जाएगा दो दूसरा कच्छा में एलेक्ट्रोन की संख्या निकाले हुए थे आठ कितना एलेक्ट्रोन भर गया दो आठ दास एलेक्ट्रोन भर गया अब एक आले एलेक्ट्रोन है दास एलेक्ट्रोन भर गया एक एलक्ट्रोन बचा हुआ है तो तीसरे कच्छा में एक एलक्ट्रोन चला जाएगा प्रोडियम के एलक्ट्रोन की बिद्धास हो गया, दो, आठ, एक उसी तरह ऐलमोंीयम लेंगे, एल जिसका संक्यत होता है इसका परमारु संक्यत त्यारा होता है पहला कच्छा में दो एलक्ट्रोन, दूसरा में आठ एलक्ट्रोन, कितना एलक्ट्रोन भार गया, आठ है दो, दस एलक्ट्रोन भार गया, तीन एलक्ट्रोन और इसके पास बच्चा हुआ है, तो तीन एलक्ट्रोन जो है, तीसरा में चला जाएगा कुलोरीन लेते हैं हम सीरियल होता है जिसका परमारुप संख्या 17 होता है कि बचलेगा और दूसरी कच्छा में आठ एलेप्रोन होता है कि इतना हो गया दो आठ दस हो गया इसके पास साथ और एलेप्रोन बच रहा है तो अगला कच्छा में साथ एलेप्रोन चला जाएगा अगला पोटेसियम, पोटेसियम पर क्ये होता है, जिसका परमारू संख्या 19 होता है, तो पहला कच्छा में दो एलेक्ट्रोन होगा, दूसरी कच्छा में आठ एलेक्ट्रोन होगा, दस एलेक्ट्रोन हो गया, अब इसके पास 9 एलेक्ट्रोन और है, तो तीसरी कच्छा में दो है, आप लोगों को देखाएं होती कि तीसरी कच्छा में 18 एलेक्ट्रोन होता है, यानि एले कमाद 3, 2 एलेक्ट्रोन हो जाएगा, तीसरी कच्छा में लेकिन या तीसरी कच्छा में 18 एलेक्ट्रोन नहीं राता है, इसके लिए हम एक आश्टक नियम समझते हैं, आश्टक, आश्टक का आथ होता है, आथ, आश्टक का संस्कीत भासा होगे आश्टक, तो पतेक्ट्रोन जो है आथ से आधिक एलेक्ट्रोन नहीं रहने देगा, जैसे में कोई घार है या, उसमें मकान माली का आदेश है कि इसमें आथ से अधिक बेक्टी नहीं रह सकते हैं, आथ से कम रह सकते हैं, एक बेक्टी दा सकते हैं, दो बेक्टी दा सकते हैं, अधिक से आधिक आथ बेक्टी दा सकते हैं, आथ से नौ बेक्टी नहीं रह सकते हैं, अगर आथ से अधिक संक्ष्या होगा, तो आपका दूसरा रूम लेना पड़ेगा, तो इसमें भी वही नियम लागू होता है कि आठ से अधिक एलेक्ट्रोन अपने अंदर नहीं रहने देगा आठ से अधिक एलेक्ट्रोन होगा तो आगला कर्चा में नहीं कहेगा कि आगला रूम ले दीजिए अगला रूम लेने के लिए बोलेगा कि हम अपने अंदर आठ से अधिक एलेक्ट्रोन नहीं रख सकते हैं तो तीसरी कच्छा में भाले 18 एलेक्ट्रोन होता है लेकिन यह आश्टक बनाने के लिए यह तत्त जो है उसमें आश्टक बनाने की प्रवीती होता है जब कोई भी तत्त आश्टक बना लेगा आठ एलेक्ट्रोन प्राप्थ हो जायेगा बाहरी कच्छा में तो वो अस्थाई हो जायेगा किसी भी तत्त से इधर उधा पति किरिया नहीं करेगा वो अस्थाई रुप से बना रहेगा इसी कारणिया आठ तत्व ही आठ एलक्टोन ही अपने अंदर लखने की प्रभीति रखता है आठ से अधिक एलक्टोन होगा तो अगले कच्छे में भेजने के लिए बोल देगा है तुम अगले कच्छे में चले जाओ यानि अगला लूम ले लो तो तीस्दा में जो है आठ एलक्टोन ही रखेगा या अब कितने लग्टोन हो गया आठ सुर्ला दो अठार अब फिर अगलत में एक चला जाएगा कुसी तरह काल्सिया काल्सियम का प्रमालु संख्या 20 होता है तो पहला कच्छा में दो अलक्टोन हो जाएगा दूसरी कच्छा में आठ एलक्टोन हो जाएगा तीस्दा में अठारे एलक्टोन आएगा अठारे प्रोड तुए देश्पासूत का उसर होगा लेकिन आठ से आजिक एलेक्टोन नहीं दो हने देगा तीसरा में चला जाएगा आठ होगे कितना आठा स्वला सत्रा अठार हो फिर अगला में दो एलेक्टोन चला जाएगा इस तरह हम और्विट वाइज एलेक्टोनिक विन्यास निकाल सकते हैं अब दूसरा जो एलेक्टोन का एलेक्टोनिक विन्यास निकालने का परकार है वह और्विट वाइज एलेक्टोनिक विन्यास नहीं सब, सब अर्बित वाइज एलेक्टोनिक विन्याज, उप कच्छ के अनुसार एलेक्टोनिक विन्याज उप कच्छ के अनुसार एलेक्टोनिक विन्याज सब अर्बित वाइज एलेक्टोनिक विन्याज सब अर्बित वाइज एलेक्टोनिक विन्याज अब इसके लिए उप कच्छा, S उप कच्छा में दो ही रख्रोन दा सकता है अब इसके लिए हम एक सीधी बनाते हैं सब्सक्राइज देखे पहाला सेडी हो गया, दूसरा सेडी हो गया, तीसेदा, चौधा, पांच वाइज बनाते हैं सात्वा अब सिरी का ढ़ाल आप देखते हैं कि सिरी का ढ़ाल भी होता है खड़ा नहीं होता है इसका ढ़ाल बना रहे हैं अब यहां से दो से स्टार्ट करें है जो कि दो है ती चार पांच छें चार यहीं हम अधार को बराबर काल देते हैं फिर अब एक छोड़े देंगे यहां से यह से सुरू किये थे अब दो से सुरू कर रहे हैं कि यह दूसरा बार अब तीसरा बार तीन से सुरू करेंगे हम कि तीन से चार पांच छे साथ चौथा बाजु है एक औस सेड़ी का ढाल नीचे करेंगे चौथा सुर करेंगे हम चाथ पांच छे शाथ अब इसमें हम मिला देंगे S मिला देंगे पाहला सेड़ी में दूसरा सेड़ी में P मिला देंगे तीसरा सेड़ी में D मिला देंगे और जो चौथा सेड़ी है उसमें F मिला देंगे अब देखिए अब इसको जो है हम इस तरह का पाहले जो है 1 S को भारेंगे उसके बाद इसको भारेंगे उसके बाद इसको भारेंगे 2 S को भारेंगे उसके बाद फिर 3 P में जाएगा इलक्टोन उसके बाद 4 S में जाएगा इलक्टोन फिर आएगा 3 D में इलक्टोन जाएगा उसके बाद 4 P में जाएगा उसके बाद 5 S में जाएगा इलक्टोन फिर जो है 4D में आएगा इलक्रोन 4D के बाद 5P में आएगा इलक्रोन और 5P के बाद 6S में जाएगा इलक्रोन फिर जो है 4F में इलक्रोन जाएगा फिर 5D में इलक्रोन जाएगा उसके बाद 6P में एलक्टोन आएगा और उसके बाद 7S में एलक्टोन जाएगा फिर 5P में आएगा एलक्टोन उसके बाद 6D में जाएगा उसके बाद 7P में जाएगा उसके बाद आएगा 6F में जाएगा उसके बाद 7D में जाएगा और अंत में जो है 7F में जाएगा अब हमें सोडियम का एलक्टोनिक विन्यास निकालना है सोडियम का एले संक्यत होता है जिसका परमारु संक्या एगारा तो S में कितने एलक्टोन बताय हुए है दो सबसे पहले S में भरेगा तो 1S square यानि S में जो है 2 एलक्टोन भरेगा उसके बाद 2S है तो S S में कितने एलक्टोन जाएगा दो एलक्टोन जाएगा उसके बाद फिर कितना एगा दो पी दो पी पी में जो है 6 लक्टोन होगा तो आप देखें लक्टोन की संक्या कितना होगा दो दो चार चार आप बी में कितना जाएगा 6 लक्टोन पी में 6 लक्टोन जाएगा तो लक्टोन नहीं संक्या कितना होगा छे दो आठ दो दस टूपी के बाद 3S में जाएगा 3S तो कितना दो दो चार अच्छे चार दस कितना एलक्टोन इसके पास है 11 एलक्टोन और 10 एलक्टोन तक भाग गया अब इसमें जाएगा एक एलक्टोन इसको इस तरह समझे कि जैसे में हम पूरी का बट्वारा खा गया है तो सोडियम के पाहर जो सोडियम का जो पेठ है वह एगारे पूरी को ही खा सकता है अधिक यह नहीं ले सकता है ही आरी इसको दो देविड को दो पूरी देवि यह दो चेश का ब 가운데 चे दिया और पूरी किसंखे एक बच राय दस तक भर ऐले दस पूरी तक ले लिए सवै यम और एक पूरी बच रहा है तो एसको भूख है दो खाने का लेकिन इसके पास एक ही पूरी बच रहा है तो कहें तुम एक ही खाओ यानि जो रहेगा वहीं खाएगा दस तक तो इतना मिल करें खा गया एक पूरी बचा हुआ है और दो इसको चाहिए तो एक पूरी ही इसको मिलेगा एलमुनियम का देखिए एल इसका प्रमानुशन क्या होता है तेरा आप इसको समझे हम पत्ते बिछा रहे हैं यह जो है इस तरह का जो व्यवस्ता जो सिंगी है यह पत्ते बिछाने का काज करेगा अब सबसे पहले इसको पत्ता बिछाई लिए वान एस दो एस दो पी थीरी अस थीरी अस थीरी पी अब देखिए अब इसमें हम पूरी विछा रहें इसके पास सत्रब पूरी खाने का इसका दो जाए तो समें दो अटेगा फिर इसमें भी तो अटेगा इसमें छे अठेगा इसमें दो अठेगा आप देखिए इस गिनी इसको पूरी की संख्या को दो दो चा चार चे चार दस दस दो बाला भाड़व पूरी जो है यहां तर्मीर करके यहां ले लिया को अwendश पास कितना पूरी हैं ॥े अरव बामार तक जो है ले लिया अब पीखîne पाओ छे पूरी काने का भूख है लेकिन पूरी की संख्या सिफ एक है अब नहीं रहेगा तो इसके लिए तो अलग से तो नहीं लाये जाएगा जितना रहेगा उतना है दे दिया जाएगा कि एक ही रोग अब टोटल हो गया दो चार दूछे 10 हो गया 10 दो बारा अब एक तेरा पूरी टोटल मिल करके हो गया इस तरह इसमें छे तक जो है छे पूरी तक खा सकता है लेकिन पूरी घट गया तो घट गया तो बचा रहेगा वहीं ग्राण करेगा कोलोरीन का देखिए सी याल कोलोरीन का एटामिक नमाल सत्रह होता है इसमें सत्रह पूरी खाने का इसका भूख है यानि सत्रह पूरी या ग्रहन करेगा या तो पत्ते की संख्या बिचाहिए यहां से 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s अब इसमें पूरी पिछाहिए अगर पत्ते की संख्या अधिक पिछ जाएगा तो कोई टेंसर नहीं आप सत्रह पूरी आपको लेना है इसमें सत्रह पूरी ही अटेगा तो सत्रह पूरी ही पिछाना है अगर पत्ते अधिक पिछ जाएंगे तो इसको बात में उठा देना है कि जाओ पूरी खत्म हो गया इसमें 2 आठेगा यहांगी दो पूरी खाएगा इसको छे खिला दीजिये इसको दो खिला इए आप पूरी किसंखे गिने कितना अभिता खाया है दो टो चाह दो डमारें बारव बारहह को क्या ओवरी इसमें जे आएगा ऑधिक उच्छा घाल हो जाएगा औरी इसको पांच पूरी ही तिया लाव इसको पुरी ही दिया जायगा। है इसको छह कुरी खाने का भूक ए इसके पास चे पुरी खा सकता है यह लेकि पुरी की संखेया घठ गये हो हिसा पूटल पुरी की संखेया है 17 और यहां तक मीलकर जो है of और επाड़ पूरी खा लीया आई गों अब पूरी खिंख्य किसंख्या बचा हुआ आप मुचा हुआ है वह हिसको देंगी इस पत्ता को है पूरी किसंख्या खतम जिसे भोजबिया में देखते हैं कि कोई बेटी बढ़ गया है तब तर खाना खतम हो गया तो मुझ बना कर अपने मन से उठ जाता है चला जाता है अब इसको भी हम उठा देंगी जाओ पूरी नहीं है तुम को खिराया जाओ इसको जो है हम हटा देंगी को पडल से हटा देंगे अगर आधित भी सादेंगे पतल भी संख्या他 है फीत पत्ते हम यहां से भिछाते है 1s, 2s, 2p, 3s, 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 3p, 3p, 3p हो गया हम, फोल्यस, आब इसे में पूरी परोशी यहाद में मैं, कि दोग हएल कि फोल आजिक, फोलेश स्टिन सेजिए निया श्कन अलेस्ट साय करेवल श्कन अब पूरी के संक्ष लगी में और इसको दो खिला दीजी अब देखिए पूरी की संख्या गिन लें जिए कि अधिक तो नहीं देती है दो दो चार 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 अचे दस दह दो बारा बारा अचे अठारा अठारा दो बीच अगर अधिक पत्ते पिछा देंगे ति इसको हम कि हटा देंगे कि पूरी की संख्या खत्म हो गया गाया भाय पूरी है अब हम कि भी से उपर चल रहे हम अब यह है एलोक्टोनिक कंफिग्रेशन जो है उप कच्छ के आउसाद वे एलोक्टोनिक कंफिग्रेशन जो है आफ़वाउन न दिया था आफ़वाउन आफ़वाउन शाहब न दिया था यह आफ़वाउन ने बताया यह कि सबसे पहले एलोक्टोन कंफिग्रेशन वाले उपकच्छ में पर्वेश करता है उसके बार एलोक्टोन जो है अपने अधिक वाले उपकच में एलोक्टोन भाना सुरू करता है तो देखते हैं सबसे पहले एस में आता है लोक्टोन पर पी में जाता है उसके पार डी में आता है उसके बाद एफ में जाता है अब कौपर का लिजिए ख्रोमियम के दिए पाले 24 अब पत्ते भी चाने काज कीजिए इसके पास 24 पुड़ी ग्रहन करेंगा या 24 पुड़ी को इसका पेठाय ग्रहन कर रेका इसका पेठ चोबिश पुड़ी को जो है असानी से ग्रहन कर सकता है अब पत्ते भी चाहिए 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s, 4s हो गया 3d के बाद फोर्टी अब इसको पाले पुड़ी को पाले व्यवास्ता कर दिजिए इसको दे दिजिए जो बैठा हुआ है जो लाइन में जो बैठा हुआ उसको पाले खिला दीजिए या दो खाएगा पुड़ी या दो पुड़ी खाएगा या छे खाएगा या दो खाएगा या दो खाएगा अब एक बाद गीन लीजिए कि पुड़ी अवी तक दिये है दो दो चार सेचार दो अगुड़ आताराइग दो वीश कि आप इसके पाहर जो है है शाल ही पुड़ी बच रहा है कि बीश क्षे तक इतना में करके खाल लिया शोटल पुड़ी है चोब 20 तो पुड़ी में बच रहा चा इसको हम चार पूरी ही खिलाएंगे और इस पत्ते में बैठा वाद इसको उठा देंगे कि जाब फूरी खत्म पूरी रहेगा तब तो इसको खिलाया जाएगा अब इसी में घटला इसको इसका दस खाने का दोज है और इसको चार ही मिला लेकिए अब देखिए यह समस्य का उपर होता है कि यह डी जो कहता है हमें डी जो है उसमें दस पूरी खाने का इसका दोज है लेकिन यह कहता है कि आधा से एक कम और पूरा से एक कम हमें मंजूर नहीं है यानि आधा से एक कम का मतलब दी उपकच में दस एलेक्ट्रोन है तो दस का आधा पांच हो गया और पांच से एक कम कि आधा से एक कम हमें मंजूर नहीं है और पूरा से एक कम तो पूरा कितना है दस 10 से एक कम कितना हो गया 9 तो यह चाहल और नव पूरी को यह नहीं ले सकता है यह यह कहेगा कि यह चाल और नौ पुड़ी हमें मंजूर नहीं है यानि इस कालने हम मंजूर नहीं है कि यह चाल और नौ पर यह इधर उधर लगता है जियक्षन कालने यह तत्व जो है शाग है इसके बादी का अच्छा मेरो टोन और नौ रहेगा तो यह इधर उधर दूसे तत्व से लएगा लियक्षन कालने लएगा इधर उधर फल्तवाई कालने तो यह काता है कि हमें चाल और नौ मंजूर नहीं है तो यह बाबर वाला से एक मांग लेगा किहह चाल और नहीं खा सकते हैं यहां खाने का मतलब चाल और नहीं झाल नहीं खा सकता हुँआ है इसके बाली कमेaat चामे क्छ sonra लिए डियूप कच में तो यहां लगयाका किसीना किसी तुत्रसे पर बती किदया करने लगयाई रियक्षां करने यहां पैाबर नहीं नहांपाय। तो इसको आस्थाई बनाने के लिए यहां बवल वाला से कहाएगा कि तुम एक हमको एक दे दो तो यहां पर चाला यहां अपना एक दे देगा यानि इसके पास दोग है सोचेगे कि हम एक ही खा लेती है यहां इसको मन्जूज नहीं है आजा से एक कम यानि चार इसको मन्जूज नहीं है तो यहां क्या करेगा या जो दो है यह एक ही ही रखेगा एक ही पुड़ी खाएगा और पुड़ी दे देगा तो यह चार है तो पांच हो जाएगा या याणि इसका जो है यहां दो था तो एक इसको देती है तो यह चार यहां मत था तो पांच हो गया अब यह अज थाई हो गया आया कौपल का देखिए कौपल का होता है उन थीज प्रवालों संख्या उन थीज अब बूरी की संख्या फाट फाट भी दीजिए तो सबसर पर इस के लिए आप पतल भी शाकते हैं 1S 2S 2P 3S 3P 4S 4S 3D आप इसको पतल भी शाद दीए आप फटा फटी रों को दीजिए इसमें दो गरान करेगा यह पूरी यह दो करान करेगा चोंखाएगा यह दो करान करेगा छे खाएगा इसके पार दो दीजिए जीकितर पुड़ी किशंख्या हो रहा दो आ। दो चाही स्था। 10 चुकि बोला हुआ था कि आधा से एक कम यानि आधा से एक कम का मकलब हुआ चा दस का आधा पांच, पांच का आधा न पांच से एक कम चा यानि आधा से एक कम और पुरा से एक कम इसको मंजूर नहीं है पुरा से एक कम नो यानि चाल और नौव जो है किसी भी हालत में इसको बाइदास नहीं होगा यार चाल और नौव एलोक्टोन को अपनी बाहरी कच्छा में नहीं लख सकता है लेगा इधर उधर पती की दिया करने रियक्षन करने यार एस्टैबल नहीं लह पाएगा तो इसके पहले बाला उपकच से एक एलोक्टोन ले करके या अस्थाई बन जाएगा अब इसका जो है अगला हो जाएगा सब कुछ वहीं जाएगा ओन एसकायर, टू एसकायर, टू पीपशिक्स, थीरी एसकायर, थीरी पीपशिक्स अब यहां पर हो जायगा फोर, एस वाण यानि एक एलोक्रों इसको देदेगा की यहां आस्थाई नहीं लापाएगा तो इधर उधर पत्य कील्या लेगा करने तो दो एक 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 आपने पास रखेगा यानि एक ही पुरी में यह संतोस कर लेगा यह संतोसी है या और इसको दे देगा इलो तुम दस को खालो ताकि तुम अस्थाई रूप से रहा जाओ या बहुत बड़ा पेटू है या इस तरह जो है हम उपकर्च के अधार पर जो है एलोक्रोनिक बिन्यास आपको बताए अब जो तीसरा प्रकार है एलोक्रोनिक बिन्यास का वह और वीटल वाइज या बॉक्स टाइप एलोक्रोनिक बिन्यास कि या जो आविटल वाइज या बॉक्स वाइज वह एलोक्रोनिक बिन्यास है इसको भी मिटा देते हैं और वीटल या बॉक्स के अनुशार एलोक्रोनिक बिन्यास है कि यहार दिया हूंड ने दिया यह तीसरा जो है हूंड ने दिया और यह एक नियम दिया कि समान उजा वाले आर्बिटलों में जो है एलोक्रोनिक पहले एकिक करके भाई जाता है उसके बाद एलोक्रोन का जोड़ा लगना सुरू होता है पहले एकिक एलोक्रोन सब को दे देगा उसके बाद जो है जोड़ा लगाये गाया है एलोक्रोनों का जो यह समें फासफोरस का हो गया पांदर्ण इसमें एलोक्टोन होगा फासफोरस की प्रमालुक्रोन शंख्या पंदर्ण होगा तो इसमें पंदर्ण एलोक्ट्रोन होगे अब इसको लिखिए 1S, 2S, 2P, 3S, आब इसको इसमें 2 एलक्रोन, इसमें 2 एलक्रोन, इसमें 6 एलक्रोन, कितना हो दो दो चार्ट, 6 चार्ट, 10, 10, इसमें 2 एलक्रोन, 3S हो गया, फिर 3P, 3P, चलिए, 2, 2, 4, 6, 10, 10, तो 12, 12, 12 इसमें 3 एलक्रोन, इसमें 3 एलक्रोन, जो उपकच्छ है इसमें जो है इसका एक भाग होता है अब आपको याद रखना पड़ेगा कि S का जो है एक भाग होता है P का तीन भाग होता है S का एक भाग होता है P का तीन भाग होता है D का पांच भाग होता है और F का साथ भाग होता है इसमें जो है एक भाग बनेगा P में तीन भाग बनेगा D में पांच भाग बनेगा और F में साथ भाग बनेगा तो इसमें एक भाग बनाईगे इसका भी एक भाग बनाईगे इसमें P में जो है तीन बनेगा एक, दो, तिरी आप इसमें फिर पी में तिर बनेगा फिर इसका जो है एस का फिर इसमें एक बनेगा फिर पी में चलिए, पी में तीन बनेगा आपको याद दखना पड़ेगा कि एसमें एक बक्स बनेगा पी में तीन बक्स बनेगा दी में पांच बक्स बनेगा और एफ में साथ बक्स बनेगा अब सबसे पहले एक एक करके लेप्रोन को भार लीजिए लेप्रोन को भरिए लेप्रोन को भरिए और दोबारा जब भरेंगे तो इस तरह नीचे पड़तीर का निशान करके भरेंगे अब स्वाब में पढ़े खुण कर लिया मुकार आगे समान अर्बिट्रोन में पढ़े एक एक करके पाल भाज देते हैं उसके बाद इलेप्रोनों का जोड़ा लगना सुदू होता है अब इसको हम जोड़ा लगाई गया कितना एलेप्रोन होगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव नव हो गया पंदेर तक हींच में जाएए जाएगा या नव दस 11 12 13 14 15 अब पंदेर तक ही टोटल इसमें एलेप्रोन भलेगा इसमें जो है पंदेर तक यहां पर आ गया अब इसका जो है बॉक्स टाइप या अल्विटर टाइप एलेप्रोनिक विद्नियास यहीं हो गया अब चलिए क्लोरीन का क्लोरीन का क्लोरीन का होता है 17 परमारु संख्या क्या हो जाएगा वाल एस दो एस इसे शिवनी से आप लिखते चलिए दो पी दो पी 1s 2s 3p 4s अब पहले इसको भाले जिए इसमें दो इसमें दो इसमें छे इसमें दो और इसमें छे चले गिनिये दो दो चार छे चार दास तो बारे बारा छे अर्थार यह पांच रहेगा अब इसको हटा दीजी एनि एलोटोन की जो है इसमें 17 संख्या है एनि 17 इलोटोन ही इसमें रख सकता है अब होगे दो दो चार छे चार दर दर तो बारा बारा पांच 17 अब हम बताए हुए एस का इसमें एक बाक्स बनेगा एसमें भी एक बाक्स बनेगा पी में तीन बाक्स बनेगा दिखे हुए आपार तीन बनेगा फिर एसमें एक बनेगा फिर पी में तीन बनेगा अब अलेक्टोन को इसमें भारिये इस बॉक्स में तो पहले एके के अलेक्टोन सब में भार दीजिए किताब एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ नौ हो गया, दस, एगारः, बारः, तेरः, चाउदः, पंदरः एन इसमें जो है, पंदरः और भलेका, पंदर तक हो गया सोलः सत्तरा जोने जी, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ दस, एगारः, बारह, तैरह, चौद्धा, पंदरः, शोलो, सत्तरा अब इसमें जो है, इसका एलेक्रोनिक बिन्याद जो है, एक ही है इसमें जो है यह कि एक है इसमें इधा से जोड़ा लगाते हैं आप यह बॉक्स टाइप जो है इलेक्टोनिक विन्यास यह और बिटर टाइप इलेक्टोनिक विन्यास इसी तरह हम निकालते हैं अब हमें चोथा इत्व इलेक्टोन का प्रकार है वह नोबल गयस बाइप इलेक्टोनिक कन्फिग्रेशन यानि अक्रिये गयस के आउंसार इलेक्टोनिक विन्यास अक्रिये गयस के अनुसार इलेक्टोनिक विन्यास है अब देखिए इसी पाले हम आप लोगों बता देते हैं जैसे फासपुरस का पंद्र हो गया फासपुरस का पंद्र हो गया तो दो चार चार अच्छे दौस तो दौस तक जो है कि बदले में हम किसी अक्रिये गयस को ली कि देते हैं कि नियोन का जो है कि एटोमिक नॉमर होता है दौस तो इतना के बदला में हम नियोन लिख देंगे नियोन का संके एनी होता है और इसको घेज देंगे इतना तक के बदले में एक नियोन लिख दिये और इसको आप बाखी को हम लिख देंगे थेड़ी एसस्पायर थेड़ी पी पर थेड़ी यहीं हो जाएगा यानि इतना के बदले में हम एक आख्रिये गाश लिख दिये एनी नियोन नियोन का परमानुशन क्या होता है दस इसमें दस इसमें आ गया और दो इसमें बारव आत्तीन पंदर आ यह हो गया कि उसी तरह हम आपको बताते हैं कि पोटेसियम देखिए या काल्सियम देखिए कि इसका उनी सुता है 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s, 3p 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s अब इसमें लक्रोंट प्रश्ट कीची दो आटेगा, दो आटेगा, छे, दो, छे आटेगा, अब इसमें एक आएगा अब इसमें एक आएगा, और आलगन का होता है, अठालव आलगन का यहां तक जो है, अठालव इलक्रों हो रहा है जो जो चाह छे, चाहदा, जो बार बार चे अठालव, आलगन का यहां होता है, और इसका प्रमारुशंख्यां अठालव होता है, तो आठालव इलक्रोंट के बदले में जो है, एक सिफ हम आलगन लिखे देते हैं, अब बाकी को उतार देते हैं, फोर, एस हुआ यही हो जाएगा, पोटेसियम का इलक्रोनिक बिन्यास, अब यह चारों प्रगाय का इलक्रोनिक बिन्यास, समाब ठुपा, फिर आप लोगों से अगले वीडियो मिलते हैं, अगर अभी तक मैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये, तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक क को सब्सक्राइब करने में एक पैसा भी नहीं लग रहा है, यह मूत में हो रहा है, लाइक सब्सक्राइब करेंगे, तब ही हम पता चल पाएगा, कि आपको कैसा लग रहा है वीडियो, और लाश्ट में यह वीडियो जरूर बताए कि कमेंट करें कि यह वीडियो कैसा आपक बुटनाइट